28 सालों से जारी है किसानों की लड़ाई ना मिला पूरा मुअबदा और ना ही मिली नौकरी किसानों को गुमरहा करने की कहानी Greater Noida में दादरी के ये किसान साल दो साल से नहीं बलकि 1992 से अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं और इनकी ये लड़ाई सीधे सीधे डादरी के अंटीपीसी प्रवंधन और सरकार से है दरसल ये मामला डादरी में अंटीपीसी के प्लांड के लिए जमीन अधिग्रहन का है जमीन लेते समय इन किसानों को मौवजे के साथ परिवार के एक सदस्य को नौकरी देने का वादा किया गया था 82 साल के किसान चरण सिंग अब तक कई बार एंटीपीसी और जिला अधिकारी कारियाले के बाहर पर दर्शन कर चुके हैं कई बार भूख हरताल भी की लेकन हर बार या तो आश्वासन देकर या फिर पुलिस के सहरे जवरन हटवा दिया गया एंटीपीसी स्थानी पर श्यासन और किसानों के बीच कई दौर की बातचीत भी हुई जिसके कुछ वीडियो भी किसानों ने बत और सबूत पेश किये एंटीपीसी प्लांट के लिए रूपवास, बिसहडा, रसूलपुर, तिलपता, पाली, उचाहमीरपुर जैसे 23 गावों के 3300 परिवारों से जमीन ली गई थी वादा परिवार से एक सदस को नौकरी का था लेकन अब तक महज 181 लोगों को ही नौकरी दी गई जो मावजा हमारा वो रुका हुआ है, जिसके लिए बाबा संग्रस कर रहे हैं और बाबा के साथ में किसान साथ दे रहे हैं मामला केवल नौकरी का ही नहीं, बलकि मौफ़ा देने में हुई गरवडी का भी है दरसल यहां के किसानों को काफी देर से मौफ़ा मिला, जिसके लिए सालाना 15 फीज़ी ब्याज का भुकतान भी किया जाना था लेकिन किसानों को आज तक यह ब्याज नहीं मिला, जो किसानों के मुताबिक अब बढ़कर प्रती बीगे 5 लाग रुपए से ज्यादा हो गया है एंटीपीसी हर साल करूनों का मनाफ़ा कमाती है, लेकिन दादरी में जिन किसानों की जमीन पर एंटीपीसी का यह प्लांट बनाये गया, उन्हें ना तो चित मौब जमला, ना वादे के मुताबिक नौकरियां अब किसान कई दिनों से, कई सालों से प्रजशन कर रहे हैं, लेकिन एंटीपीसी के डिकारी ना तो उनकी सुनने को तैयार हैं और हमने भी जब कोशिश की उन से बात करने की, तो हमसे भी बात नहीं हुई ये NTPC का प्लांट और यहां से उत्पादित होने वाली बिजली भले ही लाखों घरों को रोशन करती हो लेकिन यहां के आसपास के कई गाओं के घरों में अंधिरा अभी कायम है दादिरी से कैमरा परसन एजाज के साथ शेशांग पाठक सुराज एक्स्प्रेस